नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे तमाम भर्तियों की लेटेस्ट अपडेट के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से दी जाती है। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से तमाम उन सटीक जानकारियों को Notification सबसे पहले मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अनअकैडमी लेकर आया है अल्ट्रा कॉम्बैट आप सभी के SSC exams के लिए। ये बिल्कुल फ्री होगा, जिसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया है। एनरोल करने के लिए RGAUTAM10 लगाएं। इसमें आपको 60 मिनट में 60 क्वेश्चन के आंसर देकर जीत सकते हैं आप बहुत सारे इनाम। जैसा कि आप देखें, आपको डेल का लैपटॉप जीतने का मौका मिलेगा, सैमसंग के मोबाइल, फिटबिट की वॉच, अमेजोन के वाउचर्स, टॉप रैंकर्स को आपको 100% तक की स्कॉलरशिप जीतने का मौका। इसके अलावा 5000 तक के अमेजोन के वाउचर्स आपको मिलेंगे। ये आपका टेस्ट इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा बनाया गया है। इसके साथ ही लाइव टेस्ट आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में देखने के लिए मिलेगा। अनअकैडमी कॉम्बैट इंपॉर्टेंट क्यों है, तो इसके लिए आप सभी पढ़ाई के साथ साथ बहुत सारे इनाम भी जीत सकते हैं। इसके साथ ही आप सभी को पता चलेगा कि आपकी प्रिपरेशन कितनी अच्छी है और कौन सा पोर्शन आपका वीक है और कौन सा स्ट्रॉन्ग है, किस पर ज़्यादा मेहनत करनी है और किस पर नहीं। इन तमाम चीज़ों को समझने के लिए लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अभी लिंक पर क्लिक करें, जिसमें आपको general awareness, quantity aptitude, English language, logical reasoning और भी बहुत सारे जो सब्जेक्ट आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हैं वो सभी दिए गए हैं। लिंक पर क्लिक करके एनरोल करना बिल्कुल ना भूलें, RGAUTAM10 लगाकर। शुरुआत करते हैं दोस्तों सबसे पहली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश की खस्ता हाल व्यवस्था को लेकर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर किसी भर्ती को लेकर कोई Notification जारी होता है तो उसके आवेदन शुरू होते हैं, उसी समय पर सर्वर धड़ाम गिर जाता है। जब आप सभी को एडमिट कार्ड डाउनलोड करने होते हैं उस समय पर सर्वर जवाब दे देता है। अंत में आते आते आपका जब परिणाम जारी होता है उस समय 4-5 दिन तक इंतजार करना होता है। उसके बाद जैसे तैसे आप सभी की भर्तियां पूरी होती हैं। मतलब ये है कि प्रदेश सरकार के पास में कोई भी विभाग हो, भर्तियों को लेकर जब आवेदन से लेकर परीक्षा तक कराई जाती हैं, उनके सर्वर यहाँ पे काम नहीं करते हैं। इसी वजह से कहीं ना कहीं हजारों छात्रों को नुकसान झेलना पड़ता है। इसी क्रम में अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश के अंदर अधिकारी बनने के लिए आवेदन तो मांगे गए, लेकिन सर्वर धड़ाम गिर गया। उसी को लेकर आज के समाचार पत्रों में आपको जानकारी देखने के लिए मिलेगी कि हजारों अभ्यर्थी नहीं कर सके आवेदन। पीसीएस आवेदन की अंतिम तारीख के दिन अगर बात की जाए, अंतिम दिनों के अंदर सर्वर डाउन हो जाने के कारण आई समस्या के चलते तारीख बढ़ाए जाने की मांग की जा रही है। अभ्यर्थियों के माध्यम से ज्ञापन सौंपकर कहीं ना कहीं यहाँ से यूपीपीएससी सचिव को कहा गया है कि इसकी तारीखों के अंदर बदलाव करते हुए और भी छात्रों को मौका दिया जाए। कितने ऐसे अभ्यर्थी जो इसके अंदर आवेदन कर चुके हैं और किस किस ने आवेदन नहीं किया है, कमेंट करके उपस्थिति दर्ज कराएं। वहीं दूसरी तरफ नीचे आपको देखने के लिए मिलेगा कि सम्मिलित राज्य परीक्षा 2022 के लिए आवेदन की अंतिम तारीख 16 अप्रैल निर्धारित की गई थी। प्रतियोगी छात्रों का दावा है कि आवेदन के अंतिम दिनों के अंदर सर्वर डाउन हो जाने के कारण हजारों अभ्यर्थी आवेदन नहीं कर सके।
ऐसे में अगर बात की जाए बड़ी संख्या में छात्रों ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को यहाँ से ईमेल भेजकर कहीं ना कहीं आवेदन तारीख बढ़ाए जाने को लेकर मांग की। वहीं शनिवार को अगर बात की जाए छात्रों की तरफ से यहाँ से उनके बैनर तले जाकर ज्ञापन भी सौंपा गया। पीसीएस के 250 पदों के लिए भर्ती परीक्षा के ONLINE आवेदन 16 मार्च से शुरू कर दिए गए थे और 16 अप्रैल अंतिम तारीख रखी गई थी। तारीख निकल जाने के बाद हजारों अभ्यर्थी ऐसे हैं जो इसके अंदर आवेदन नहीं कर सके हैं। उसी को लेकर सचिव के माध्यम से जानकारी दी गई कि अभ्यर्थियों के माध्यम से जो भी जानकारी दी गई है उसके आधार पर परीक्षण करवाया जाएगा और इसके बाद में आयोग के माध्यम से कोई निर्णय लिया जाएगा। मतलब ये है कि अभी तारीख बढ़ाए जाने को लेकर कोई फैसला नहीं लिया गया है। आगामी समय के अंदर हो सकता है कि तारीखें बढ़ा दी जाएं। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है 1 जुलाई से 300 यूनिट बिजली फ्री दिए जाने के आदेश को लेकर एक बड़ी अपडेट देखने के लिए मिली है, जिसका ऐलान खुद मुख्यमंत्री के माध्यम से किया गया है। अगर बात की जाए पंजाब के अंदर तो 1 जुलाई से सभी को अगर बात की जाती है 300 यूनिट फी दिए जाने को लेकर यहाँ से जो ऐलान है वो कर दिए गए हैं। ऐलान के साथ साथ बताया गया कि 31 दिसंबर 2021 तक जिनके बिजली के बिल थे उनको भी माफ़ करने को लेकर जानकारी दी गई है। पंजाब के अंदर 1 जुलाई से सभी श्रेणी के घरेलू उपभोक्ताओं को 300 यूनिट बिजली फ्री दिए जाने को लेकर ऐलान कर दिया गया है। इसके साथ ही पंजाब के मुख्यमंत्री के माध्यम से आम आदमी पार्टी सरकार ने शनिवार को 30 दिन का कार्यकाल पूरा कर लिया। अगर देखा जाए तो 30 दिनों के अंदर कई बड़ी बड़ी घोषणाएं देखने के लिए मिली, चाहे वो एंटी करप्शन के बारे में हो, भर्तियों के बारे में हो, पेंशन के बारे में हो, संविदा कर्मियों को लेकर हो, या फिर अगर बात की जाए 300 यूनिट बिजली फ्री दिए जाने के बारे में। लेकिन इसी समय पे और भी कई अलग-अलग राज्यों के अंदर चुनाव हुए थे, जैसे कि उत्तराखंड और हमारा सबसे बड़ा प्रदेश उत्तर प्रदेश, वहाँ पर इस प्रकार की अभी तक सिर्फ घोषणाएं की जाएंगी कि 10,000 नौकरी, 10,000 नौकरी, 10,000 नौकरी, लेकिन कब तक आएंगी इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। और अलग-अलग राज्यों के अंदर जो चुनाव हुए थे वहाँ पर इस प्रकार के नतीजे लगातार लिए जा रहे हैं। बाकी इसके बारे में आप क्या समझते हैं और क्या कहना चाहते हैं कमेंट करके बताएं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है OBC आरक्षण को लेकर। जैसा कि आप जानते हैं कि OBC आरक्षण को लेकर पहले से ही बहुत सारे विवाद देखने के लिए मिलते हैं और सरकार के माध्यम से भी बार बार इससे संबंधित कई बदलाव किए जाते हैं। कई परीक्षाओं के अंदर कट ऑफ को लेकर भी छात्रों की तरफ से सवाल खड़े किए जाते हैं। हाल ही में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की कट ऑफ भी देखने के लिए मिली, जहां पर अनरिजर्व कैटेगरी से ज़्यादा OBC की कट ऑफ देखने के लिए मिली या फिर ईडब्ल्यूएस वाले छात्रों की कट ऑफ भी अनरिजर्व से ज़्यादा देखने के लिए मिली। उसी क्रम में अगर बात की जाए OBC आरक्षण को लेकर एक बार फिर से सरकार की तरफ से बड़ा बदलाव किया जा सकता है। ऊपर लिखा हुआ है कि 10 लाख से ऊपर का हो सकता है OBC क्रीमी लेयर का दायरा। जैसा कि आप जानते हैं कि OBC के अंदर दो कैटेगरी देखने के लिए मिलती हैं, creamy layer, non creamy layer, जिसमें आपको एक में आरक्षण मिलता है, एक के अंदर नहीं मिलता है। लेकिन आपको यहाँ पे थोड़ा सा कहीं ना कहीं टर्म एंड कंडीशन फॉलो करनी होती है, वो होती है 8 लाख तक की आय, उसको बढ़ाकर यहाँ पे लिखा हुआ है कि 10 लाख किया जा सकता है। OBC क्रीमी लेयर का दायरा नीचे लिखा हुआ है। एक तरफ जहाँ पे एससी और इसके अलावा एसटी के लिए प्रोन्नत बोर्ड में आरक्षण को लेकर सरकार पैर जमाए खड़ी है, वहीं अगर बात की जाए अन्य पिछड़ा वर्ग OBC आरक्षण के क्रीमी लेयर के दायरे को बढ़ाने की तैयारी भी करती हुई दिखाई दे रही है। मौजूदा समय के अंदर 8 लाख रुपए की आय को बढ़ाकर 10 लाख तक की किया जा सकता है।
वैसे इस दायरे को प्रत्येक तीन साल के अंदर बढ़ाने का प्रावधान होता है। इससे पहले 2017 के अंदर छः से बढ़ाकर आठ किया गया था। पाँच साल बाद इसको बढ़ाए जाने को लेकर यहाँ से उम्मीदें देखने के लिए मिल रही हैं। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय यह पहल पहले शुरू की थी जब OBC उपवर्गीकरण का काम चलता हुआ दिखाई दिया था। अब ऐसे में इसको लेकर काम करे आयोग जल्दी अपनी रिपोर्ट को पेश करेंगे और संकेत दिए कि हाल ही में मंत्रालय ने संसद को भी OBC क्रीमी लेयर को बढ़ोतरी से जुड़े पहलू को लेकर विचाराधीन बताया था। सूत्रों की माने तो मंत्रालय ने क्रीमी लेयर के दायरे को बदलाव लेकर सुझाव देने के लिए उच्च स्तरीय समिति का गठन भी किया था। समिति से सुप्रीम कोर्ट के उन दिशा निर्देशों को ध्यान में रखने को कहा गया था, जिसमें कोर्ट ने कहा था कि क्रीमी लेयर का निर्धारण सिर्फ आर्थिक आधार पर नहीं हो सकता, इसके लिए सामाजिक आर्थिक सहित कई अन्य पहलुओं को ध्यान में रखा जाना आवश्यक होगा। उसी के आधार पर माना जा रहा है कि आगामी 31 जुलाई तक इस मुद्दे को लेकर बड़ा फैसला हो सकता है, जिसके अंदर यहाँ पे क्रीमी लेयर का जो दायरा होगा वो आठ से बढ़ाकर 10 लाख किया जा सकता है। तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है कि OBC वाले छात्रों को कहाँ पे किस प्रकार आरक्षण दिया जाता है। पंजाब के अंदर लगभग बारह परसेंट के समथिंग आरक्षण दिया जाता है, वैसे तो सत्ताईस परसेंट का प्रावधान है। नीचे लिखा हुआ है कि छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, पंजाब, राजस्थान, झारखंड समेत ग्यारह लगभग राज्यों के अंदर केंद्र शासित प्रदेश ऐसे हैं जहां पर इन्हें पूरा आरक्षण नहीं मिलता है और सबसे कम देखने के लिए मिलता है पंजाब के अंदर। बिहार के अंदर लगभग तैंतीस परसेंट आरक्षण दिया जाता है OBC छात्रों को। इसी के साथ अगर बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है 7200 एडेड स्कूलों के अंदर नई शिक्षक भर्ती के बारे में। 7200 पदों पर नई शिक्षक भर्ती को लेकर तमाम जानकारियाँ आप सभी को समाचार पत्रों में देखने के लिए मिली। उसी क्रम में आज के भी आप सभी को समाचार पत्रों में जानकारी देखने के लिए मिलती है कि चयन बोर्ड को लगभग 7200 पदों का अधियाचन मिल चुका है। एडेड माध्यमिक विद्यालयों के अंदर रिक्त पदों के प्रधानाचार्य टीजीटी पीजीटी शामिल किया गया है। प्रदेश के शासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों के अंदर प्रधानाचार्य से लेकर टीजीटी पीजीटी प्रवक्ताओं की कमी 2021 में उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के माध्यम से पंद्रह हजार से ज़्यादा शिक्षकों की भर्ती करके पूरी की गई थी। लेकिन इसके अलावा भी अगर बात की जाए तो 7200 से ज़्यादा जो पद हैं वो खाली पड़े हुए हैं। इसी को लेकर चयन बोर्ड को नया अधियाचन प्रदेश के जिला विद्यालय निरीक्षक के माध्यम से मिला है। टीजीटी पीजीटी 2021 के साथ प्रधानाचार्य 2013 के सहित कई पुरानी भर्तियों को संपन्न कराने के दौरान चयन बोर्ड ने प्रदेश के सभी जिला विद्यालय निरीक्षकों से नए अधियाचन मांगे गए थे। जिला विद्यालय निरीक्षक अधियाचन चयन बोर्ड को भेज दिए गए हैं। यह सभी अधियाचन अगर बात की जाए ONLINE माध्यम से दिए गए हैं, जिसके बारे में जानकारी दी गई कि टीजीटी के लगभग 4500, प्रवक्ता के लगभग आठ हज़ार आठ सौ पचास, माफ़ कीजिए। इसके अलावा अगर बात की जाए प्रधानाचार्य के 450 हैं, तो वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए इन तमाम पदों को जोड़ते हुए 7200 पदों पर आपको जो भर्तियां वो देखने के लिए मिलेंगी। लेकिन नई भर्ती के लिए थोड़ा सा इंतजार करना पड़ रहा है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि चयन बोर्ड के अंदर जो कार्य पूरे तरीके से ठप हो चुका है। चयन बोर्ड के अंदर सदस्य विहीन देखने के लिए मिले हैं। लगभग अगर बात की जाए ग्यारह सदस्यों में से दस का कार्यकाल खत्म हो जाने के चलते सिर्फ चेयरमैन यहाँ पर बचे हुए हैं। अब अकेले क्या करेंगे ये तो आप सभी भी जानते हैं। यही वजह है कि सात हज़ार पदों पर नई शिक्षक भर्ती के विज्ञापन को लेकर लगातार छात्र यहाँ से युवा नई भर्ती का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन चयन बोर्ड सदस्यों विहीन हो जाने के चलते चयन प्रक्रिया पूरे तरीके से ठप हो गई है। चाहे वो नई भर्ती हो या फिर पुरानी भर्ती, इन सभी के चक्कर में अभी तक कार्य शुरू नहीं हो पाया है। यही वजह है कि नई टीजीटी पीजीटी शिक्षक भर्ती को लेकर थोड़ा इंतजार करना पड़ रहा है, लेकिन अगर शासन के माध्यम से इनको नियुक्तियां दे दी जाती हैं तो जल्दी आपको नई टीजीटी पीजीटी शिक्षक भर्ती देखने के लिए मिल सकती है। इसी के साथ अगर बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है स्वास्थ्य विभाग के अंदर 142 पदों में नई भर्ती को लेकर। अगर आप लोग आवेदन करना चाहते हैं तो उसके बारे में जानकारी आप सभी को थोड़ी लेनी होगी। यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर बात की जाए प्रदेश के अंदर सात मेडिकल कॉलेजों के अंदर संबद्ध नर्सिंग कॉलेजों के अंदर प्रिंसिपल सहित अन्य फैकल्टी की भर्ती के लिए चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग के माध्यम से शनिवार को विज्ञापन जारी कर दिया गया है, जिसमें आप सभी के सामने जानकारी देखने के लिए मिलती है। कानपुर, आगरा, मेरठ, झांसी, गोरखपुर, प्रयागराज और कन्नौज सरकारी नर्सिंग कॉलेजों के अंदर 142 पदों को भरे जाने को लेकर रिक्तियां निकाली गई हैं। संख्या आगामी समय के अंदर घट बढ़ सकती है। सात मेडिकल कॉलेजों के अंदर principal, vice principal, professor, associate professor, assistant professor, tutor के पदों के लिए भर्ती की जानी है। मेरठ स्थित नर्सिंग कॉलेज के लिए सर्वाधिक इकतालीस पदों के लिए आवेदन मांगे गए हैं। कॉलेज में प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल के पद की केवल इंटरव्यू के माध्यम से भरा जाएगा। अन्य पदों के लिए लिखित परीक्षा भी देखने के लिए मिलेगी। अधिकतम आयु अड़सठ वर्ष निर्धारित की गई है। सोलह मई तक ONLINE आवेदन किए जाएंगे। इसी के साथ अगर बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है पीएनपी के माध्यम से नोटिस जारी कर दिया गया है और पीएनपी के माध्यम से जारी नोटिस के आधार पर परीक्षा कार्यक्रम भी घोषित किया गया है। कार्यालय परीक्षा नियामक अधिकारी उत्तर प्रदेश के माध्यम से जानकारी देखने के लिए मिलती है कि डीएलएड की जो आप सभी की सेमेस्टर परीक्षा, उन सभी के लिए परीक्षा का कार्यक्रम घोषित कर दिया गया है। द्वितीय सेमेस्टर की परीक्षाएं किस तारीख को देखने के लिए मिलेगी उसके बारे में यहाँ से दिनांक आप सभी के सामने लिखी हुई है। थर्ड सेमेस्टर के बारे में तारीखें आप सभी के सामने दी गई हैं, साथ ही विषय भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। इसके अलावा फोर्थ सेमेस्टर को लेकर भी जानकारी दे दी गई है। इसके क्रम में पूरा जानकारी आप सभी को यहाँ से देखने के लिए मिलती है। इसी के साथ अगर बात की जाए अपनी अंतिम जानकारी को लेकर, जो कि संबंधित है दो करोड़ विद्यार्थियों को मिलेंगे टैबलेट स्मार्टफोन के बारे में। हालांकि इस मुद्दे को लेकर मैं बिल्कुल भी सहमत नहीं होता हूं जब बात की जाती है दो करोड़ टैबलेट या स्मार्टफोन के बारे में, क्योंकि इससे ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिलेगा। आज का अभ्यर्थियों के पास में इससे अच्छे टैबलेट स्मार्टफोन अवेलेबल होंगे। मुझे उम्मीद है कि बहुत सारे अभ्यर्थियों के पास लैपटॉप होंगे जो इस समय इस वीडियो को सुन रहे हैं। लेकिन अगर बात की जाए और सरकार के माध्यम से दो करोड़ टैबलेट लैपटॉप देकर कहीं ना कहीं छात्रों को यहाँ पे दिलासा दिए जाने का काम किया जा रहा है बजाय रोजगार देने के। नीचे लिखा हुआ है कि पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती सुशासन दिवस के मौके पर 25 दिसंबर 2021 को लगभग साठ हज़ार छब्बीस विद्यार्थियों को निःशुल्क टैबलेट स्मार्टफोन दिए जाने को लेकर योजना शुरू की गई थी। इसके तहत मौजूदा सरकार के माध्यम से अगले पाँच सालों के कार्यकाल में दो करोड़ विद्यार्थियों को टैबलेट स्मार्टफोन वितरित करेगा, जिसके बारे में जानकारी लिखी हुई है। हर साल 40 से 50 लाख विद्यार्थी इससे लाभान्वित।